Good evening everyone. बस तैयारी अगर कर रहे हो तो करते रहो, नहीं कर रहे हो तो शुरू कर दो, ठीक है। जल्दी जल्दी agriculture के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं, आगे बढ़ा के देखते रहो, ठीक है। क्वेश्चन देखो और आंसर देखो, एक्सप्लेनेशन अगर नहीं पता है तो एक्सप्लेनेशन देखो और आगे बढ़ते जाओ। जल्दी से कंप्लीट करो, बहुत चीज़ें हैं पढ़ने के लिए, और इसके बाद आगे अपना जो कंटिन्यू चल रहा है उसको पढ़ते रहो, ठीक है। तैयारियां शुरू कर दो, कंपटीशन बढ़ चुका है, एग्जाम्स आ रहे हैं कई सारे, नहीं आ रहे हैं तो आएंगे तो उसके लिए आपको ऑलरेडी रेडी रहना पड़ेगा, ठीक है। बार बार मौके नहीं मिलते। चलो मोटिवेशन बहुत हुआ, क्वेश्चंस पे आते हैं। पहला क्वेश्चन आपसे कह रहा है कि फर्टिलाइजर, पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है? पहला क्वेश्चन आपसे कहता है कि फर्टिलाइजर को मेज की कौन सी स्टेज तक हमें दे देना चाहिए, ठीक है, ठीक है। देखो fertiliser application is maize should be completed before. Tasselling और सिल्किंग के बारे में आप सबको पता होगा, टेसलिंग क्या है, सिल्किंग क्या है, है ना। जब मेज का प्लांट पूरा का पूरा ग्रो कर जाता है, पूरा का पूरा ग्रो करने से मतलब अपनी पूरी एक हाइट अटेंड कर लेता है, ठीक है। जितने ग्रो कर सकता है हाइट में उतनी हाइट अटेंड कर लेता है। उसके बाद क्या होता है, इससे टेसल्स निकलने लगते हैं, मतलब मेल फ्लावर्स निकलने लगते हैं, जिनको हम बोलते हैं टेसल्स बोलते हैं, ठीक है। और टेसल्स के ही दो तीन दिन बाद, कुछ दिन बाद सिल्किंग यानी कि फीमेल का जो रिप्रोडक्टिव पार्ट है वो ग्रो होना स्टार्ट करता है, फीमेल फ्लावर्स भी आने लग जाते हैं, ठीक है। तो टेसल और सिल्किंग का मतलब आपको पता होना चाहिए। और जनरली जब मेज में कहते हैं कि आपको जो फर्टिलाइजर डालना है वो आपको मेल फ्लावर आने से थोड़ा सा पहले पहले डाल देना है, ठीक है। तो इसका आंसर फर्स्ट होगा कि आप टेसलिंग से पहले ही क्या करो, फर्टिलाइजर पूरा दे दो। तो वही बात यहाँ पे लिखी हुई है कि आपके टेसल्स आते हैं, ठीक है, और सिल्किंग से कुछ दिन पहले ही टेसल आने लग जाते हैं और पूरी तरीके से क्या होते हैं, इमर्ज कर जाते हैं। ये जो आपको दिख रहे हैं मेज के प्लांट के ऊपर, यही होते हैं मेल फ्लावर, जिनको हम लोग टेसल्स भी कहते हैं। और इनके निकलने और इनके आ, निकलने से पहले पहले, ये मेल फ्लावर्स के पूरे आने से पहले पहले क्या कर दिया जाए, फर्टिलाइजर मेज में दे दिया जाए, ठीक है। इरीगेशन से एक सिंपल सा क्वेश्चन है, बस आपको स्टार्टिंग के दो का मतलब पता होना चाहिए कि क्या होता है, यही पूछा है यहाँ से। क्या टर्म है जो डिस्क्राइब करेगा टोटल अमाउंट ऑफ वाटर जिसमें हम लॉसेज को भी इंक्लूड करेंगे, ठीक है, इरिगेशन के थ्रू अप्लाई किया। देखो नेट इरिगेशन और ग्रॉस वाटर रिक्वायरमेंट है ना, सिंपल सिंपल से टर्म से, पर कभी अगर आपसे पूछ लिया कि होता क्या है तो आपको पता होना भी जरूरी है। जब हम बात करते हैं नेट इरिगेशन रिक्वायरमेंट की, तो होता क्या है कि जो सॉइल है, सॉइल की जो सॉइल का या फिर रूट जोन है, मतलब जहाँ पे प्लांट की रूट है वहाँ पे कितना वाटर प्रेजेंट है या वहाँ पे कितना मॉइस्चर प्रेजेंट है, ठीक है। और आपको कितना एक्स्ट्रा वाटर देना पड़ेगा कि आप इसमें जो मॉइस्चर है उसको फील्ड कैपेसिटी तक लेकर आओ, ठीक है। इसको हम कहते हैं नेट इरिगेशन रिक्वायरमेंट। तो कभी इस तरीके से भी पूछता है तो वो भी आप बता सकते हो कि कितना ऑलरेडी मॉइस्चर प्रेजेंट था रूट जोन में और हमें कितना मॉइस्चर और देना पड़ेगा। क्या कहा, मॉइस्चर कुछ ना कुछ तो होगा, कितना और मॉइस्चर दें कि वहां पे जो मॉइस्चर है वो फील्ड कैपेसिटी तक पहुंच जाए, उसको हम कहते हैं net irrigation requirement. Gross water तो आपका बड़ा आसान सा है कि सारा का सारा जो वाटर आपका हो गया, भले उसमें अब लॉसेज हो रहा है, रन ऑफ लॉस हो रहा है, इवापोट्रांसपीरेशन हो रहा है, सब कुछ जोड़ दोगे तो उसी को तो हम बोलते हैं क्या, ग्रॉस वाटर रिक्वायरमेंट, ठीक है। तो वही डेफिनेशन यहाँ पे लिखी हुई है, तो ये आप थोड़ा सा ध्यान में रखना, क्योंकि आईसीआर की वेबसाइट की डायरेक्ट डेफिनेशन है, कई बार ऐसे सीधा सीधा उठा के आपसे पूछ लेते हैं, ठीक है। तो जो चीज़ मैंने बोली वही चीज़ यहाँ पे लिखी हुई है। जर्मिनेशन is inhibited by, देखो भाई प्लांट की ग्रोथ में सब बहुत लाइट का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, बहुत के सबसे इंपॉर्टेंट रोल है, है ना। प्लांट की क्या हमारी ग्रोथ में ही है, क्योंकि प्लांट नहीं हो, अगर सन नहीं होगा तो प्लांट नहीं होंगे, प्लांट नहीं होगा तो हम कहाँ से होंगे, है ना। देखो दो वर्ड है, एक है हीलियोट्रोपिज्म और एक होता है हेलोफाइट्स। दोनों वर्ड का मतलब बताइए मुझे क्या होता है, ठीक है, क्योंकि दोनों बहुत बहुत डिफरेंस डिफरेंट वर्ड है, है ना। देखो हीलियोट्रोपिज्म क्या हुआ कि प्लांट जो है वो लाइट को रिस्पॉन्स कर रहा है, लाइट की तरफ मूवमेंट कर रहा है, उसको हम क्या बोलते हैं, हीलियोट्रोपिज्म, ठीक है। और halophytes is a totally different thing. Halophytes मतलब ये वो प्लांट्स होते हैं जो सॉल्ट कंटेंट को टॉलरेट कर लेते हैं, ठीक है, सॉल्ट कंटेंट को टॉलरेट कर लेते हैं, उनको क्या कहते हैं हम लोग, हेलोफाइट्स कहते हैं। बात तो जर्मिनेशन की हो रही है, ठीक है, जर्मिनेशन की हो रही है और लाइट की हो रही है। देखो रेड लाइट हमेशा क्या करता है, जर्मिनेशन को प्रमोट करता है या फिर सपोर्ट करेगा, जर्मिनेशन कराएगा, ठीक है। और ब्लू लाइट की अगर हम बात करते हैं तो ब्लू लाइट ऐसी लाइट है जो जर्मिनेशन को इनहिबिट करता है, रोकता है। ब्लू लाइट के साथ साथ फार रेड, ठीक है, रेड नहीं फार रेड की बात करेंगे तो ये भी आपका जर्मिनेशन को रोकता है, ठीक है। तो ब्लू और फार रेड लाइट जो होती है वो जर्मिनेशन को इनहिबिट करेगी, और रेड लाइट की अगर हम बात करते हैं तो जर्मिनेशन को इंक्रीज करेगी, बढ़ाएगी। ओके, आओ भाई, सॉइल पार्टिकल डेंसिटी किससे मेजर करते हैं? चलो पार्टिकल डेंसिटी तो आप बता दो भले, पर आपको पेनिट्रोमीटर पता होना चाहिए। क्वेश्चन है ये एक एग्जाम में आया, I think AFO में पूछा हुआ था। पिक्नोमीटर भी चलो आपको हल्का सा पता होना चाहिए, और हाइड्रोमीटर तो इंपॉर्टेंट है ही है, ठीक है, सबसे इंपॉर्टेंट इसमें आपका हाइड्रोमीटर, ठीक है। पोटो पोटोमीटर भी लिखा है ना, पोटोमीटर भी आप पढ़ते हो ना एग्रोनॉमी में, ठीक है, ठीक है। तो पार्टिकल डेंसिटी किससे मेंशन होती है आप ये जल्दी से बताओ, मैं आपको पेनिट्रोमीटर बताता हूँ। कुछ नहीं होता है, एक डिवाइस होता है इस तरीके से ऊपर बना होता है ना, हम लोग किसान मेले में वहाँ पे दिखाने के लिए रखते थे उसको पेनिट्रोमीटर। होता क्या है, इस डिवाइस को आप सॉइल में इंसर्ट करते हो, पेनिट्रेट करते हो, पेनिट्रोमीटर पेनिट्रेट करोगे और इसे मेजर करते हैं हम लोग कि कितना फोर्स लग रहा है इसको पेनिट्रेट करने में, ठीक है, इसको पेनिट्रेट करने में। अब मान लो सॉइल में क्रस्ट वगैरह ज़्यादा बना होगा, है ना, कोई क्रस्ट होगा, कुछ हार्ड पेन बना होगा, तो उतना ही ज़्यादा हमको क्या करना पड़ेगा, उसको फोर्स लगाना पड़ेगा। तो पेनिट्रोमीटर आपका यही मेजर करेगा, ठीक। दूसरा पिक्नोमीटर, पिक्नोमीटर आपका ऐसा छोटी सी बॉटल सी होती है, ऐसे ऊपर से ऐसे ऐसा लगा होता है, ठीक है, एक छोटी सी बॉटल होती है जो यूज की जाती है किसके लिए, पार्टिकल डेंसिटी को मेजर करने के लिए। बल्क डेंसिटी कैसे मेजर करते हैं, ग्रेविमेट्रिक वाटर मेथड याद है, नहीं याद है तो पढ़ो जरूर, ठीक है। बल्क डेंसिटी आप लोग ने लैब वैब में किया होगा, नहीं किया होगा तो वो लंबा चीज़ है, वहाँ पे लंबी चीज़ है तो थोड़ा सा, ठीक है।
ठीक है। और हाइड्रोमीटर एक और बचा है ना, पोटोमीटर आप देख लेना स्टोमेटा की ओपनिंग वगैरह रेगुलेट रेगुलेशन में जो भी है। हाइड्रोमीटर का मैं आपको बताऊं तो हाइड्रोमीटर सॉइल टेक्सचर में बहुत इंपॉर्टेंट काम करता है। सॉइल टेक्सचर मेजर करने का एक बहुत रैपिड मेथड है, फास्ट है, जो सॉइल टेक्सचर के बारे में आपको बता देगा, बट दिक्कत ये इतना एक्यूरेट नहीं है, ठीक है। तो इसमें आपको पता होना चाहिए, इसका आंसर पिक्नोमीटर बिल्कुल सही है। अब देखो एक क्वेश्चन है कि हिट्रोसिस क्या होता है। क्वेश्चन तो बड़ा सिंपल है बट इंपॉर्टेंट बहुत है, ठीक है, इंपॉर्टेंट बहुत है। एक पेरेंट ये है, दूसरा पेरेंट ये है, इन पेरेंट का क्रॉस करेंगे बनेगा ऑफ स्प्रिंग या फिर चाइल्ड बनेगा, ठीक है, जो भी बना, चाइल्ड तो क्या प्लांट का चाइल्ड तो नहीं होता, ऑफ स्प्रिंग होता है, ठीक। चलो भाई ऑफ स्प्रिंग, ऑफ स्प्रिंग बना, तो अब कह रहा है कि मान लो ऑफ स्प्रिंग बन गया, अपीयरेंस ऑफ स्पॉन्टेनियस म्यूटेशन, क्या हिट्रोसिस का मतलब यह होता है कि कोई भी प्लांट हो उसमें अचानक से म्यूटेशन हो जाए, या फिर इंडक्शन ऑफ म्यूटेशन, है ना, एक तो अचानक से म्यूटेशन हो सकता है, अचानक से नहीं होगा तो हम लोग कौन सा काम है, हम लोग उसको रेडिएशन देंगे, जैसे स्वामीनाथन जी ने किया था, क्या किया था, वीट में रेडिएशन ही तो दिया था, गामा रेडिएशन, ये रेडिएशन, वो रेडिएशन, उससे और केमिकल्स भी यूज करते हैं, क्यों? क्योंकि म्यूटेशन होगा और हो सकता है हमारे काम का म्यूटेशन हो जाए। तो क्या ये होता है आपका हेट्रोसिस? या मिक्सचर ऑफ टू और मोर ट्रेट्स, भाई दो पेरेंट्स थे, हो सकता है कि कई सारे ट्रेट्स में मिक्स हो गए हों, या फिर जो जो आपका ऑफ स्प्रिंग है, ये पेरेंट है और ये क्या है, आप ये क्या है, नीचे आपका ऑफ स्प्रिंग है, तो ऑफ स्प्रिंग जो पेरेंट है उनसे सुपीरियर होगा, आप अपने मम्मी पापा से सुपीरियर होगे, है ना। वैसे होने के लिए तो वैसे तो नहीं होते अपन, है ना, क्यों होंगे, ठीक है छोड़ो, ठीक है। मतलब यहाँ पे प्लांट है, है ना, हम लोग चलो नहीं सुपीरियर हो सकते पर प्लांट में हो सकते। प्लांट में जो ऑफ स्प्रिंग होगा अपने पेरेंट से सुपीरियर होगा, ज्यादा अच्छी क्वालिटीज होंगे, उसी को कहते हैं हेट्रोसिस, ठीक है। हेट्रोसिस किसको बोलते हैं कि जो पेरेंट्स होंगे उनका जो ऑफ स्प्रिंग बनेगा वो क्या होगा, उसमें जो क्वालिटीज होंगी वो उनके उस वो पेरेंट्स से ज़्यादा अच्छा होगा, ज़्यादा बेटर होगा, इसी चीज़ को हम बोलेंगे हेट्रोसिस, ठीक है। हाँ ठीक है, देखो भाई न्यूमेरिकल आया, मैंने आपको न्यूमेरिकल की तो एक पूरी क्लास भी ली थी, हालांकि वो क्लास वन टाइम ओनली थी, है ना, बट न्यूमेरिकल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, कोई भी स्टेट एग्जाम आप उठा के देखो, कोई भी तो नहीं बट पूछता है, पंजाब वालों के लिए तो बहुत ही हद्दी इंपॉर्टेंट होते हैं न्यूमेरिकल, बहुत पूछे हुए हैं। और अभी बिहार वाला एग्जाम अगर जो दे के आया होगा वहाँ भी न्यूमेरिकल पूछा हुआ था, ठीक है, वहाँ भी न्यूमेरिकल पूछा हुआ था, ठीक है। तो ये आपको आना चाहिए, क्योंकि वही बात है ना, कुछ क्वेश्चन होते हैं जो आपकी मेरिट बनाएंगे सारे, क्योंकि बाकी क्वेश्चन तो लगभग सब करते ही करते हैं, फिर वही चार पांच क्वेश्चन गए तो गैप रह जाता है। चलो जल्दी से इस क्वेश्चन को निपटाया जाए, इसको सॉल्व किया जाए। देखो क्या कह रहा है इसमें, मैंने आपको बताया है। देखो सबसे पहले जब भी आपको कोई क्वेश्चन दिखता है आप पहले वन हेक्टेयर के लिए जाओगे, क्या टारगेट है, वन हेक्टेयर। अब मैं यहाँ पे बहुत डीप में एक्सप्लेन करूंगा, टाइम लगेगा, है ना, क्योंकि बड़े आराम से प्यार से समझाना चाहिए न्यूमेरिकल, तभी तो समझ भी आता है। बट ठीक है, अभी मैं आपको यहाँ समझा रहा हूँ, जितना समझ सकते हैं यहाँ समझाता हूँ, ठीक है। तो क्या क्या रहा है कि 40 केजी नाइट्रोजन पर हेक्टेयर हम लोग को अप्लाई करने के लिए बताया है कितना करना होगा, तो हमें 10 मीटर स्क्वायर के लिए यूरिया कितना डालना है, यूरिया कितना डालना है, नाइट्रोजन नहीं यूरिया, ठीक। तो पहले मैंने क्या कहा, इसमें आपको दिया है कि 40 केजी नाइट्रोजन, ठीक है, ये वन हेक्टेयर था, तो 40 केजी नाइट्रोजन वन हेक्टेयर में डाल रहे हो, पूछ रहा है क्या 10 मीटर स्क्वायर में कितना नाइट्रोजन देना है, ठीक। तो सबसे पहले क्या करो, आप वन हेक्टेयर के लिए हमेशा कैलकुलेट करो। यूरिया पूछा है ना, यूरिया, ठीक है, मतलब आपका 40 केजी वन हेक्टेयर के लिए दिया है तो यूरिया कितना लगेगा जल्दी से निकालो। यूनिटरी मेथड में आपको बता रहा हूँ, या फॉर्मूला, चलो फॉर्मूला से निकाल लो, फॉर्मूला बता रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो आप फॉर्मूला क्या है, फॉर्मूला यही है कि जो एप्लीकेशन रेट दिया हुआ है डिवाइड करोगे जो न्यूट्रिएंट कंटेंट है, यूरिया में 46% नाइट्रोजन होता है इंटू हंड्रेड, ठीक है। सॉल्व करोगे तो I think आपका यहाँ पे 87 केजी आ जाएगा, ठीक है, कर लेना। मैंने अभी थोड़ी देर पहले ही ट्राई, मतलब देखना ही पड़ता है ना एक बार, वरना यहाँ पे बार बार कौन कैलकुलेट करे, क्यों। 87 केजी है ना भाई, 87 केजी यहाँ पे आपका आ गया, ठीक है। अब मैं आपको फिर से बता रहा हूँ क्योंकि यूनिटरी मेथड के बिना मन नहीं लगता। वन हेक्टेयर है, अब देखो यहाँ पे क्या है, 100 केजी यूरिया से आपको मिलेगा 46 केजी नाइट्रोजन। यूरिया और नाइट्रोजन एक साइड सेम चीजें ही रखनी है। और इसके अलावा क्या हो गया, तो कितना यूरिया मिलेगा आपको, कितना आप 40 केजी नाइट्रोजन कितने यूरिया से मिलेगा। तो क्या करना है भाई, क्रॉस मल्टीप्लाई, इसको इधर मल्टीप्लाई किया मैंने, 40 into hundred divided by forty six, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व करोगे तो आपके 87 केजी के अराउंड रफली आ जाएगा आंसर। आंसर नहीं है ये, ये यूरिया आ गया एक हेक्टेयर में, पूछा कितने में, 10 मीटर स्क्वायर में, ठीक है। तो पहला स्टेप ये हो गया हमारा, यूरिया कितना आ गया 87 केजी, आजा आजा जल्दी से, 87 केजी यूरिया आ गया एक हेक्टेयर के लिए पर हेक्टेयर, मतलब 87 केजी यूरिया लगेगा एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर ही दस, टेन थाउजेंड मीटर स्क्वायर, तो कितना यूरिया देना पड़ेगा 10 मीटर स्क्वायर के लिए, ठीक। फिर से भाई क्रॉस मल्टीप्लाई, ये तो बहुत आसान न्यूमेरिकल है, ten into eighty seven, this is ten, ten into eighty seven divided by ten thousand, zero कटा जीरो कटा, अब आ गया eighty seven divided by one thousand, ठीक है। तो ये आपका क्या आ गया, 87 आ गया। 87 मतलब ग्राम में अगर आप जाओगे, या फिर आपका ये आ जाएगा point zero eight seven K G, ठीक है। और इसको आप चाहो तो 87 ग्राम भी कह सकते हो, ठीक है। Numericals are very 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 important. Organic matter, देखो भाई सॉइल क्वालिटी के ऊपर आजकल बड़ा फोकस हो रहा है ना, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन वगैरह भी थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए, है ना, क्योंकि देखो कोई टफ चीज़ पूछता है ना तो बहुत डीप भले ना पूछे, बट बेसिक आपको आइडिया होना चाहिए भाई कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन क्या है, कई लोगों को पता नहीं है पर पता होना चाहिए। तो देखो ये ऑर्गेनिक मैटर के रिगार्डिंग पूछ रहा है, यहाँ पे जल्दी से हम ऑर्गेनिक मैटर को देखते हैं कि भाई कब ज़्यादा होगा कब कम होगा, सारे फैक्टर्स एक साथ देख डालते हैं, ठीक है। हाँ, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन मैंने बोला, कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन में अगर आपको एकदम लेमैन टर्म्स एकदम आसान भाषा में बोलूँ तो देखो ये जो नीचे सॉइल है ना, एटमॉस्फेयर में बहुत ज़्यादा सी ओ टू है। इस एटमॉस्फेयर सी ओ टू को क्या करेगा सॉइल में, ये आप इस तरीके से बाइंड करके रख लो कि ये वापस एटमॉस्फेयर में स्केप ना कर पाए, इसको बोलते हैं कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन। बात खत्म। ऑर्गेनिक मैटर कह रहा है कि पुअरली ड्रेन्ड सॉइल जो होती है, मतलब जो वाटर लॉक सॉइल है जहां पानी भरा हुआ है, उसमें ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होता है। क्यों ज़्यादा होता है, ठीक है, हमेशा याद रखना जब भी वाटर लॉक कंडीशन होती है तो वहाँ ऑर्गेनिक सॉइल डेवलप होने लगती है, ठीक। क्यों?
क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज नहीं कर पाता। डिकम्पोज करेगा तो क्या होगा, जाएगा आपका टिलेज वगैरह ज़्यादा करोगे तो एरिएशन बढ़ेगा, एरिएशन बढ़ेगा मतलब ऑक्सीजन बढ़ेगा, ऑक्सीजन बढ़ेगा तो ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोज होगा, ऑक्सीडाइज होगा, ठीक है, डिकम्पोज होगा, उसके लिए ऑक्सीजन की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, ठीक है। तो मॉइस्चर लेस भाई वाटर लॉग कंडीशन है, पुअरली ड्रेन मतलब क्या है, ड्रेनेज अच्छा नहीं हो रहा। अब ड्रेनेज अच्छा नहीं हो रहा तो पानी भरा हुआ है, पानी भरा है तो वाटर क्या है, ज़्यादा है ना कि कम। दूसरा लो टेम्परेचर, ठीक है, टेम्परेचर जितना ज़्यादा होता है जनरली रिएक्शन उतनी फास्ट होती है, ठीक है। देखो वैसे लो टेम्परेचर गलत नहीं है, लो टेम्परेचर होता है तो ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होता है, बट ये मेन रीजन नहीं है, वाटर लॉग की बात कर रहा है, ये वाटर लॉग की बात कर रहा है, वाटर लॉग में मेन रीजन नहीं है कि टेम्परेचर कम है आप, ठीक है। पुअर एरिएशन, ठीक है, ये वही वाली बात आ गई कि आपका एयर कम है, ऑक्सीजन कम है और ऑक्सीजन वगैरह कम होगा, एरिएशन अच्छा नहीं है, इस वजह से ऑर्गेनिक मैटर का डिकम्पोजिशन यहाँ पे नहीं होता और जैसा ऑर्गेनिक मैटर है वैसा ही रह जाता है, ऑर्गेनिक सॉइल बनने लगती है, ठीक है। तो ये इसका आपका आंसर चला जाएगा। तो जल्दी से देखो आपके इसमें कुछ फैक्टर्स मैं आपको बताऊं, ठीक है। क्लाइमेट, क्लाइमेट में अगर आपको मैं बताऊं तो पहले हम टेम्परेट रीजन, जो टेम्परेट रीजन है जहां ठंड बहुत ज़्यादा है वहां ऑर्गेनिक मैटर भी ज़्यादा है। जहां आपका, अ, ट्रॉपिकल रीजन है, ठीक है, ट्रॉपिकल रीजन में देखो क्या है ना, गर्मी ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा होता है तो रिएक्शन फास्ट होती है, डिकम्पोजिशन फास्ट होता है। टेम्परेट में टेम्परेचर कम है, डिकम्पोजिशन स्लो है, तो यहाँ पे ऑर्गेनिक मैटर भी ज़्यादा है। नेचुरल वेजिटेशन वही है भाई, फॉरेस्ट एरिया है तो वहाँ पे आपका क्या होगा, ज़्यादा देखने को मिलेगा ऑर्गेनिक मैटर। टेक्सचर, हमेशा क्ले सॉइल के साथ ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा एसोसिएट होता है और आपका जो सैंडी सॉइल है वहाँ पे आपको ऑर्गेनिक मैटर कम देखने को मिलेगा। तो एरिड रीजन्स में भी आपको ऑर्गेनिक मैटर डेफिशिएंट होगा। ड्रेनेज वही वाली बात है जो हमने अभी देखा, वाटर लॉग कंडीशन में आपका ऑर्गेनिक सॉइल डेवलप होने लगती है, हाइड्रोमॉर्फिक सॉइल भी जैसे होती है कुछ, ठीक है। और एरिएशन यहाँ पे आपका फिर पुअर ही होगा, ठीक है, अब वाटर से भरा है तो poor aeration. Cropping and tillage ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है आपका, ठीक है। इसमें देखो क्या है, अगर आप फील्ड, अगर आप क्या कर रहे हो, कल्टीवेशन कर रहे हो ना, हेरो वेरो सब चला रहे हो, तो ऑर्गेनिक मैटर फिर डिकम्पोजिशन फास्ट होता है, ऑक्सीजन के कॉन्टेक्ट में ज़्यादा आता है, ठीक है। और अगर फॉरेस्ट की सॉइल में जाओगे तो वहाँ तो कुछ नहीं चला रहे हो आप, ठीक है, तो वहाँ ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होगा, ठीक। तो विर्जिन सॉइल मतलब जो अनडिस्टर्ब सॉइल है, जिसको बहुत ज़्यादा नहीं छेड़ा गया, जैसे फॉरेस्ट में सॉइल हुई, तो वहाँ ऑर्गेनिक मैटर ज़्यादा होगा, जहाँ पे आप कल्टीवेशन कर रहे हो वहाँ कम होगा। बाकी crop rotation, residues, plant nutrient, ये सब ठीक है ना। देखो क्रॉप रोटेशन में एक चीज़ ध्यान रखना, क्रॉप रोटेशन में एक चीज़ ध्यान रखना, लेग्यूम्स बहुत इंपॉर्टेंट है सॉइल क्वालिटी को बढ़ाने के लिए, ठीक है। सॉइल क्वालिटी को बढ़ाने के लिए क्या इंपॉर्टेंट है, लेग्यूम्स, क्योंकि वो ऑर्गेनिक मैटर भी ऐड करता है, उसकी रूट्स बहुत डीप है, ऑर्गेनिक मैटर भी ऐड करता है ना, कुछ ज़्यादा ही बता दिया है ना, ठीक है। इसको भाई याद कर लो जल्दी जल्दी, क्योंकि ऑर्गेनिक मैटर डिकम्पोजिशन रेट भी इंपॉर्टेंट है। ये बहुत जल्दी डिकम्पोज, डिकम्पोज होते हैं, ये थोड़ा स्लो होते हैं, और ये फैट, वैक्सेज, रेजिन्स, लिग्निन, ये सब क्या है, बहुत स्लो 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 जाके डिकम्पोज करते हैं। आ जाओ भाई, natural aggregates of soil is known as, है ना, सॉइल के नेचुरल एग्रीगेट्स को क्या कहते हैं। देखो तीन चार टर्म्स हैं यहाँ पे, तीन चार आसान आसान से टर्म्स हैं। एक होता है आपका पेड, एक होता है आपका क्लोड, एक होता है आपका फ्रेगमेंट, एक होता है आपका ग्रिड तो देखो यहाँ पे लिख दिया, बट एक होता है आपका कॉन्क्रीशंस, ठीक है। ये चार टर्म्स है जो सॉइल, सॉइल फिजिक्स में आप लोग पढ़ते हो, याद पता होना चाहिए। नेचुरल एग्रीगेट्स, आपका इंडिविजुअल नेचुरल एग्रीगेट्स जो होता है सॉइल का वो होता है पेड, और ब्रोकन पेड, जब पेड ये टूट जाता है, ब्रोकन पेड जो होता है उसको हम कहते हैं फ्रेगमेंट्स। दो टर्म क्लियर। क्लोड, क्लोड में देखो क्या होता है, क्लोड आपको पता है ना, जो सॉइल वो क्लोड दिखती है ना, मतलब जब टिलेज हो गया, फील्ड में टिलेज हो गया तो सॉइल का एक थोड़ा शेप क्या हो गया, चेंज हो गया, तो आर्टिफिशियली सॉइल का शेप एक चेंज होता है, ठीक है, उसी को हम बोलते हैं क्या, क्लोड बोलते हैं। और एक होता है कॉन्क्रीशंस। कॉन्क्रीशन क्या हुआ, यहाँ आपने पेस्टिसाइड, फर्टिलाइजर वगैरह, केमिकल वगैरह का स्प्रे किया। अब वो केमिकल क्या हुआ, कई बार वो वाटर के साथ डिजोल्व होकर नीचे लीच, लीच डाउन हो गया, मतलब, अ, वाटर के साथ डिजोल्व होकर नीचे आ गया, और नीचे आने के बाद एक थोड़ा बहुत जो केमिकल था वो क्या हो गया, थोड़ा सा इकट्ठा हो गया और थोड़ा हार्ड सा हो गया, ठीक है, उसी चीज़ को हम कहते हैं क्या, कॉन्क्रीशंस। तो आपका इंडिविजुअल नेचुरल एग्रीगेट से नेचुरल एग्रीगेट जनरली क्या होता है, पेड्स होता है ना, सिंपल से टर्म से पर पता होना चाहिए, ठीक है। भाई ये तो देखो आसान सा क्वेश्चन है, क्योंकि ये सारे के सारे ना आपके इंपॉर्टेंस है, इसलिए एक साथ ये मैच दो कॉलम्स में दे दिए, क्योंकि ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फीचर हैं इनके जो आपको पता होने चाहिए, ठीक। सबसे पहले आओ भाई हेमीलाइट्रा, हेमीलाइट्रा पे आ जाओ। हेमीलाइट्रा, हेमीलाइट्रा, देखो दो चीजें, एक हेमीलाइट्रा और एक इलाइट्रा है। जब हम बात करते हैं बीटल्स की, क्या होता है बीटल्स, बीटल देखा होगा, नहीं देखा तो देख के आओ। लेडी बर्ड बीटल तो देखा होगा, वो जो रेड कलर का होता है खेत में दिखता है ना, उड़ता है फिंगर पे जाके। मतलब क्या है कि उसके ऊपर जो उसकी विंग्स होती हैं, जो उसकी विंग्स होती हैं वो एकदम हार्ड होती हैं। क्या होती हैं वो, एकदम हार्ड होती है, बाहर वाली विंग्स, बाहर वाली विंग उसकी हार्ड होती है, ठीक है। और जो उसकी नीचे वाली विंग्स होंगी वो मेम्ब्रेनस होती है। बाहर वाली विंग्स प्रोटेक्शन का काम करेंगी, बाहर वाली, बाहर वाली विंग्स ऐसे खुलती है, ठीक है, इसी को बोलते हैं हम इलाइट्रा, जो हार्ड है, ये ऐसे खुलेंगी। और जो नीचे वाली विंग्स है, ठीक है, जो उसकी हाइंड विंग्स है नीचे वाली, उसी से वो फ्लाई करता है, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं क्या, इलाइट्रा, जो आपको बीटल्स में देखने को मिलते हैं, ठीक है। इलाइट्रा कहाँ चला गया, बीटल्स में। हेमीलाइट्रा आपका कहाँ चला गया, हेमीलाइट्रा मतलब आधी में, आधी जो विंग्स होगी वो हार्ड होंगी जैसे बीटल में होती है, पर बाकी की जो आधी विंग होगी वो मेम्ब्रेनस होंगी, ठीक है। और ये आपको देखने को मिलेगा बग्स में। अब दो वर्ड और आए, टेगमाइना। टेगमाइना भी आपका थोड़ा सा इलाइट्रा जैसे ही है, पर थोड़ा सा डिफरेंस है। टेगमाइना भी सेम चीज है कि बाहर वाली विंग हार्ड सी होती है जैसे आपके ग्रासहोपर में, ठीक है, जैसे आपकी ग्रासहोपर में और कॉकरोच में बाहर वाली विंग जो फोर विंग है उसकी हार्ड होगी और नीचे वाली विंग से वो उड़ेगा, ठीक है, मेम्ब्रेनस होंगी। तो वही आपके जो बाहर वाली हार्ड विंग है वो क्या है, आपकी टेगमाइना है। और एक और चीज आती है हाल्टियर। देखो हाउस फ्लाई के पास, आ, इन सब के पास दो दो पेयर विंग्स हैं, एक पेयर और एक और पेयर, पर हाउस फ्लाई के पास बेचारी के पास सिर्फ एक ही पेयर विंग्स है। जो उसके दूसरे जो या फिर दूसरे के दो या फिर जो उसके हाइंड विंग्स होते हैं, वो रूडिमेंट्री होते हैं, मतलब वो पूरी तरीके से फंक्शनल नहीं होते। ये एक विंग हो गई, उसकी दूसरी विंग ऐसे छुट्टे से होते हैं, ठीक है, पूरी तरीके से डेवलप ही नहीं होते, ठीक है। इन्हीं को बोलते हैं क्या, हाल्टेयर्स। थोड़ा बहुत बैलेंस वगैरह बनाने में हेल्प करता है वैसे ये हाउस फ्लाई, ठीक है। तो इसका आपका आंसर जो भी है चला जाएगा, है ना, देख लेना आप, देख क्या लेना, मैं ही देख लेता हूँ। हेमिलाइट्राइज बग्स, इलाइट्राइज बीटल, तो सी डी किस किसका आ गया, सी डी सी डी, दो ऑप्शन, ठीक है, बी या डी में से एक होगा। थ्री थ्री टेगमाइना ग्रास हॉपर थ्री है, ठीक है, डी ऑप्शन इसका बिल्कुल सही है, फोर्थ का बी हो गया हाउस फ्लाई, ठीक है, तो इसका डी ऑप्शन आ गया। चलो फर्टिलाइजर्स, फर्टिलाइजर्स है ना, क्यों भाई एनएफएल के भी एग्जाम आते हैं, बहुत लोगों को तो एनएफएल का इंटरव्यू होगा, I think ग्यारह तारीख को इंटरव्यू है, ठीक है। तो फर्टिलाइजर के बारे में भी आपको पता होना चाहिए, क्या पता क्या पूछें, बट पता होना चाहिए, ठीक है। फॉस्फोरस फर्टिलाइजर की बात कर रहा है, कह रहे हैं कि भाई इनमें से कौन सा सिट्रिक एसिड में सोल्यूबल हो जाने वाला फर्टिलाइजर आपका होगा, rock phosphate, single super phosphate या ट्रिपल सुपर फॉस्फेट। देखो एक तो जो बेसिक बात होती है वो होती है कि आपका, आपका एक होता है mono calcium phosphate, mono calcium phosphate, एक होता है आपका डाई कैल्शियम फॉस्फेट और तीसरा होता है आपका ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट। ये वाटर में डिजोल्व हो जाएगा, वाटर में डिजोल्व, वाटर में मतलब वाटर में हो गया तो फिर सब में हो जाएगा। ये वाटर में डिजोल्व नहीं होगा, सिट्रिक एसिड में डिजोल्व होगा, और ये वाला आपका डिजोल्व ही नहीं होता, इनसॉल्यूबल, ठीक है। जैसे रॉक फॉस्फेट इसमें आता है, रॉक फॉस्फेट इसमें आता है, मतलब रॉक फॉस्फेट तो हमने उड़ा दिया। SSP, sorry SSP, DSP and TSP, ये तीनों की तीनों आपके वाटर सोल्यूबल होते हैं, तो ये भी हमने उड़ा दिया। बचा क्या, बेसिक स्लैग, ठीक है। डाई कैल्शियम में आपका जो डाई कैल्शियम फॉस्फेट है उसी के अंदर आपका आप बेसिक स्लैग भी कह सकते हो, उसमें भी आपका डाई कैल्शियम फॉस्फेट की फॉर्म में फॉस्फोरस प्रेजेंट है। तो बेसिक स्लैग आपका जनरली क्या होता है, सिट्रिक एसिड में सोल्यूबल हो जाता है। और रॉक फॉस्फेट की अगर हम बात करते हैं तो इसमें आपका तीस से लेकर थर्टी एट परसेंट तक पी टू ओ फाइव होता है। और ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है भाई, एसिडिक सॉइल में इसको डालते हैं, ठीक है, एसिडिक सॉइल राइस की केस में, क्योंकि भाई वो क्या है आपका इनसॉल्यूबल है, एसिडिक कंडीशन होगी तो धीरे धीरे सोल्यूबल होगा, रिलीज होगा। फर्स्ट ट्रांसजेनिक प्लांट टोबैको, ठीक है, क्या कह रहा है, पहला ट्रांसजेनिक प्लांट टोबैको था, वो क्यों, किसके कंट्रोल के लिए बनाया गया, कौन सा इंसेक्ट था ऐसा जो इतना परेशान कर रहा था कि हमने कहा कि अब तो ट्रांसजेनिक बनाएंगे और उससे पीछा छुड़ाएंगे, तो ऐसा कौन सा इंसेक्ट था, एमसेक्टा स्पीसीज था क्या, एपिस क्रासिवोरा था, मेडुका सेक्स्टा था या स्पॉटेड बॉल वॉर्म था, ठीक है। तो ये भी आपको पता होना चाहिए कि मेडुका सेक्स्टा जो था इसी के कंट्रोल के लिए पहला ट्रांसजेनिक प्लांट टोबैको बनाया गया था। कंपोजिटिंग है ना, फर्टिलाइजर और ऑर्गेनिक मैन्योर इंपॉर्टेंट है आजकल, ठीक है। बायो फर्टिलाइजर देखो होता क्या है ना, कह रहे हैं कि भाई हीप मेथड क्या होता है, एनारोबिक एरोबिक, आसान सा क्वेश्चन है और भी पूछ सकता था। देखो हीप मेथड होता क्या है भाई, हीप मेथड है ना, कुछ ज़्यादा ही एक्सप्लेन तो नहीं कर रहा हूँ क्योंकि कर देता हूँ कई बार फ्लो में, पर ठीक है चलो जल्दी से बोलता हूँ। देखो हीप मेथड में क्या है, थोड़ा सा स्पेस देते हैं और उसके बाद आपका जो भी लीटर वगैरह है काउडंग के वो भरते रहते हैं, ठीक है, और धीरे धीरे हीप बन जाएगा। स्पेस क्यों दिया, क्योंकि इसको मिक्स करते हैं पंद्रह दिन, तीस दिन और साठ दिन में क्या करते हैं, इसको मिक्सिंग करते हैं। मिक्सिंग क्यों करते हैं, क्योंकि यहाँ पे एरिएशन एरिएशन एरिएशन, एरिएशन चाहिए होगा, बैक्टीरिया ग्रो करते हैं और डिकम्पोजिशन करते रहते हैं। हीप मेथड को ही हम इंदौर मेथड भी कहते हैं। दूसरा एक क्या आता है, बेंगलोर मेथड, जो कि एनारोबिक प्रोसेस होता है, ठीक है। बेंगलोर मेथड इज एनारोबिक। यहाँ पे तो आपका हीप खुला रहता है, बेंगलोर में क्या करते हैं, इसको ऊपर से पैक कर देते हैं, एक स्ल-, एक स्लरी बनाते हैं काउडंग की और ऊपर से उसको लगा के एकदम प्लास्टर कर देते हैं, बंद कर देते हैं, ठीक है। बेंगलोर मेथड अच्छा है, पर दिक्कत है कि टाइम बहुत ज़्यादा लेता है बनने में, है ना। एनारोबिक में डिकम्पोजिशन भी धीरे धीरे होता है, कम बैक्टीरिया करते हैं। इनमें से कौन सी क्रॉप है जिसमें जेनेटिक वेरिएशन होने के ज़्यादा चांसेस है? तो जिसमें होगा क्रॉस पॉलिनेशन वही होगा ज़्यादा जेनेटिक वेरिएशन, है ना भाई, ठीक है। तो राइस में आप सबको पता है क्या होता है, राइस में आपका क्या होगा, राइस में आपका होगा सेल्फ पॉलिनेशन, ठीक है। तो लगभग सब में ही सेल्फ पॉलिनेशन है। स्पेशली मेज की अगर हम बात करें, यहाँ पे मेज में आपको क्या देखने को मिलता है, प्रोटो एंड्री, मेल पार्ट। अभी देखो मेज का पहला क्वेश्चन था, ठीक है, प्रोटोएंड्री तो देखने को मिली कि टेसल्स पहले आ गए, उसके बाद फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट आता है। तो वही हुआ क्या, प्रोटोएंड्री, कि मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट पहले आया और फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट बाद में आया, तो मेज इसका आंसर चला जाएगा। लैंड कैपेबिलिटी क्लासेस, ठीक है, लैंड कैपेबिलिटी क्लासेस भाई क्या हुआ, देखो लैंड कैपेबिलिटी क्लासेस की अगर हम बात करते हैं ना, लैंड कैपेबिलिटी क्लासेस क्या पूछे, ठीक है, पूछ रहे कि कितनी क्लासेस होती है लैंड कैपेबिलिटी क्लासेस। कैपेबिलिटी मतलब इसकी, इस लैंड की कैपेबिलिटी कितनी है, मतलब अगर हम बात करते हैं, देखो इससे आपसे अगर सिंपल सा क्वेश्चन पूछते हैं तो एक तो ये पूछ लेता है, जो वन से लेके फोर तक लैंड कैपेबिलिटी क्लासेज होती हैं ये आपकी कल्टीवेशन के लिए सूटेबल है, आप कल्टीवेशन कर सकते हो, ठीक है। जैसे हम लोग क्लास के ऊपर की तरफ बढ़ते जा रहे हैं ना, तो कल्टीवेशन करना मुश्किल होता जा रहा है। वन वाली क्लास सबसे बढ़िया है, मस्त कल्टीवेशन, अच्छा कल्टीवेशन हो रहा है। फोर वाली क्लास में अब दिक्कत आना शुरू हो जा रही है, ठीक। उसके बाद फाइव सिक्स सेवन, ये जो तीन क्लासेज है यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, यहाँ पे आप कल्टीवेशन तो नहीं पर ग्रेजिंग के लिए सूटेबल है, ग्रेजिंग, ग्रेजिंग के लिए सूटेबल है। और एक लास्ट होती है आठवीं क्लास, आठवीं क्लास में अगर हम बात करें तो आठवीं क्लास आपकी ग्रेजिंग के लिए भी सूटेबल नहीं है, बट, बट ये आपकी जनरली फॉरेस्ट बोलो और वाटर सेट, ठीक है, फॉरेस्ट कह रहा हूँ, wild life, wild life and water shed के लिए सूटेबल होती है आपकी आठवीं क्लास, ठीक है। तो ये आपको बस याद रखना है लैंड कैपेबिलिटी क्लासेस के बारे में, इतना ही जनरली आपसे इतना ही पूछता है, ठीक है। तो ये पता होना चाहिए आपको कितनी क्लासेज होगी, आठ क्लासेज होगी, आठ is the first option is correct. और इसी के साथ आज के हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए कंप्लीट। नेक्स्ट सेशन में, नेक्स्ट सेशन में और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ मिलेंगे। तैयारी करो भाई अच्छे से, सब लोग वही चीज़ पढ़ रहे हैं, ठीक है, आप लोग भी उस चीज़ को अच्छे से पढ़ो, जो ज़्यादा बेटर करेगा ऑब्वियस सी बात सिलेक्शन भी उसी का होगा। मॉक टेस्ट वगैरह दे रहे हो दो, खुद का एनालिसिस करो, पीछे रह रहे हो तो भाई मेहनत बढ़ाओ, ठीक है। Okay guys, thank you so much, next session में मिलेंगे किसी और इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ।